हेलो फ्रेंड्स, मैं एडवोकेट विनोद शर्मा अपने चैनल kanoonauraamadmi में आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, centralgoverment ने मोटर व्हीकल्स एक्ट के तहत हिट एंड रन यानी कि टक्कर मारकर भाग जाने के मामलों में मुआवजा देने के लिए नए नोटिफिकेशन इशू किए हैं और इसमें मुआवजा राशि बढ़ा दी गई है। तो दोस्तों, क्या है ये पूरा नोटिफिकेशन, कितनी मुआवजा राशि मिलेगी ऐसे इस संबंध में, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, ये वीडियो आपको और कहीं नहीं मिलेगी क्योंकि अभी बहुत ही रिसेंटली ये नोटिफिकेशन इशू किया गया है और ये 1 अप्रैल 2022 से लागू होगा। और मैं चाहता हूं कि आपको पूरी जानकारी मिले, इसलिए एक वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन नहीं दी जा सकती, इसलिए मैं जो है आज पार्ट वन बना रहा हूं, उसके बाद पार्ट टू और पार्ट थ्री जो है इस संबंध में मैं बनाऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिलता रहे। जो दोस्तों, जैसे आप जानते हैं कि बहुत से ऐसे रोड एक्सीडेंट होते हैं जहां पर व्हीकल अनइंश्योर्ड होता है या हिट एंड रन के मामले होते हैं, यानी कि टक्कर मार दी और उसके बाद जो चालक है वो भाग गया, तो पुलिस उस गाड़ी को ट्रेस नहीं कर पाती, उस ड्राइवर को ट्रेस नहीं कर पाती। और ऐसे एक्सीडेंट्स में जो विक्टिम है वो तो या वो सीरियसली इंजर्ड होता है और या उसकी मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों, जब कोई व्हीकल के मालिक का पता नहीं होता या व्हीकल का पता नहीं होता तो ऐसे में जो कंपनसेशन है पीड़ित परिवार को वो भी नहीं मिलता। लेकिन centralgoverment ने यानी कि ministryofroadtransportandhighways ने एक ऐसा फंड क्रिएट किया है जहां से ऐसे पीड़ित परिवारों को जिन्होंने हिट एंड रन मामले में या तो अपने व्यक्ति कोई खोया हो जिसकी मृत्यु हो गई हो या कोई बहुत सीरियसली इंजर्ड हो गया हो, तो उनको मुआवजा देने के लिए एक विशेष कोष गठित किया है। और अभी जो है हाल ही में इस राशि में बहुत बढ़ोतरी की गई है जो ऐसे परिवारों के लिए बहुत ही लाभदायक रहेगी। तो दोस्तों, ये इस स्कीम का नाम इन्होंने दिया है centralgoverment ने कि compensation to victims of hit and run motor accident scheme 2022, यानी कि हिट एंड रन मामलों में पीड़ित परिवारों को कंपनसेशन यानी कि मुआवजा देने की स्कीम 2022 में ये 1 अप्रैल से जैसे मैंने बताया लागू होगी। और इस स्कीम में दोस्तों इससे पहले एक सोलाटियम स्कीम हुआ करती थी, उसको रिप्लेस कर दिया गया है और अब ये नई स्कीम में मुआवजा बढ़ा दिया गया है। यानी कि पहले जो है सीरियसली इंजर्ड को बारह हज़ार पाँच सौ रुपये मिला करते थे, जो अब पचास हज़ार रुपये कर दिए गए हैं। और डेथ के केस में जो पहले पच्चीस हज़ार रुपये मिला, मिला करते थे, उसको बढ़ाकर अब दो लाख रुपए कर दिया गया है। और इसमें जो कंपनसेशन देने का टाइम पीरियड है वो भी स्पेसिफाई किया गया है, उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये कॉम्पनसेशन कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा और हमें कहाँ अप्लाई करना है। तो मैं आपको बताऊं कि आपका जो तालुका है, यानी कि जो आपकी तहसील है, डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन देनी है और उसमें सारे आपको अपने फैक्ट्स बताने हैं। अगर ग्रीवियसली इंजर्ड है आ, उसको अपने फैक्ट्स बताने हैं, हॉस्पिटल का बिल देना है या हॉस्पिटल का सर्टिफिकेट देना है। और अगर किसी व्यक्ति की डेथ हो गई है तो वो उनके जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जैसे उनकी वाइफ हो सकती हैं या उनके माइनर बच्चे हो सकते हैं, वो जो है एक एप्लीकेशन तैयार करेंगे और उस एप्लीकेशन को वो, वो तालुका में जो तहसीलदार है या सब डिविजनल ऑफिसर है, जिसको हम एसडीओ बोलते हैं, और या कोई अन्य ऑथराइज्ड ऑफिसर है, वहाँ पर हम अपना क्लेम पेश करते हैं। इसको इलेक्ट्रॉनिकली भी आप भेज सकते हैं, यानी कि ईमेल से भेज सकते हैं और हार्ड कॉपी आप बाद में सबमिट कर, कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि प्रोसीजर क्या है इसका पूरा क्लेम पिटीशन का, कि the applicant shall submit an application seeking compensation under the scheme in form one. इसमें एक फॉर्म वन में आपको जो है पूरे पर्टिकुलर्स भरने हैं। वो फॉर्म वन की बात मैं जो है बाद की वीडियोस में करूंगा, और उसमें including through electronic means along with a copy of claim raised by the hospital. अगर इंजर्ड व्यक्ति का हॉस्पिटल में इलाज हुआ है तो जो हॉस्पिटल का बिल है उसकी कॉपी साथ में लगानी है, और उसके बाद जो है for cashless treatment formulated under section 162 और मोटर व्हीकल्स एक्ट की सेक्शन 162 के तहत जो कैशलेस ट्रीटमेंट का प्रोविज़न है, यानी कि गवर्नमेंट उसमें पे करती है, वो विक्टिम है उसको पे नहीं करना पड़ता है। And the undertaking in form four, और एक अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी फॉर्म फॉर्म फोर में, वो भी मैं आपको उसके मैं बाद में बताऊंगा। And such documents mentioned in form one including through electronic means to the claims inquiry officer. इसमें जो नाम दिया गया है, डेजिग्नेशन दिया गया है, जो आपकी ऐसी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करेगा वो क्लेम्स इंक्वायरी ऑफिसर उसको कहते हैं, of the sub division in taluka in which the accident took place. जहाँ पर एक्सीडेंट हुआ है वहाँ के तालुका में एसडीओ को जो क्लेम्स इंक्वायरी ऑफिसर है वहाँ पर ये आपको एप्लीकेशन सबमिट करनी है। और इसमें दूसरा जो प्रावधान है कि where the claims inquiry officer doesn't accept the grounds advanced by the applicant he shall record speaking order. और अगर कहीं कोई कागजों में कोई कमी है और जो इंक्वायरी ऑफिसर है उसे लगता है कि जो है डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं है, उनमें डेफिशिएंसी है, तो वो आपको जो है बुला के बताएगा कि ये ये डॉक्यूमेंट कम है और जो है आपको फिर वो डॉक्यूमेंट्स पूरे करके अपना पूरा क्लेम जो है उस इंक्वायरी ऑफिसर को सबमिट करना है। इसके बाद दोस्तों जो क्लेम्स इंक्वायरी ऑफिसर है वो क्या करेंगे, वो आपकी एप्लीकेशन जो मिलती है, जो उनके पास आएगी, वो इमीडिएटली एक कॉपी जो है shall sub immediately obtain a copy of the first accident report, यानी कि एफआईआर की कॉपी वो लेंगे, फर्स्ट एक्सीडेंट रिपोर्ट की कॉपी पुलिस की, <clears throat> पोस्टमार्टम की रिपोर्ट अगर डेथ का केस है और या इंजरीज भी है उसमें जो है मेडिकल सर्टिफिकेट है, as the case may be from the concerned authorities and hold inquiry in respect of claims arising out of the hit and run motor accident. और जो इंक्वायरी ऑफिसर है वो अपने लेवल पर पता लगाएंगे कि ये क्लेम जेन्युइन है, बोगस नहीं है, एक्चुअल में एक्सीडेंट हुआ था, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट साथ में है, तो वो अपने लेवल पे इंक्वायरी करके पूरा केस तैयार करेंगे। And it shall be the duty of the claims inquiry officer to decide as to who are rightful claimants where there is more than one claimant. और इंक्वायरी ऑफिसर ये डिसाइड करेंगे अपने इंक्वायरी के बाद कि असली कानूनी वारिस कौन है। अगर एक से ज़्यादा व्यक्ति मृतक का क्लेम लेना चाहते हैं, तो ये इंक्वायरी ऑफिसर की ड्यूटी है कि वो डिसाइड करेंगे कि क्लेम कौन राइटफुली लेगा। <clears throat> इसके बाद वो जो क्लेम का पूरा बना के अपने रिकमेंडेशन देके वो वो क्लेम claimsettlementcommissioner, यानी कि डिस्ट्रिक्ट में डिप्टी कमिश्नर भी बोलते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी बोलते हैं, उनको वो केस जो है वो सबमिट करेंगे अपनी रिकमेंडेशंस के साथ एज अर्ली एज पॉसिबल, जितनी जल्दी हो सके वो क्लेम उसमें सबमिट करेंगे। And in any case within a period of one month from the date of receipt of application, और एप्लीकेशन रिसीव होने के एक महीने के अंदर अंदर वो आ, अपना जो रिपोर्ट है वो सबमिट करेंगे डेप्यूटी कमिश्नर को। इससे पहले भी कर सकते हैं। A report in form two, एक फॉर्म टू है जिसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, along with his own recommendations, और अपनी रिकमेंडेशन उसमें वो लिखेंगे। And the forms and documents received from the claimants, और पूरे डॉक्यूमेंट्स और फॉर्म जो क्लेमेंट की तरफ से रिसीव होते हैं वो सारा केस डेप्यूटी कमिश्नर को सबमिट करेंगे। और एक प्रावधान और है कि where the claimsettlementcommissioner has returned any report to the claims inquiry officer for further inquiry, और अगर डेप्यूटी कमिश्नर या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को केस पढ़ने के बाद ये लगता है कि अभी इसमें और इंक्वायरी की ज़रूरत है, तो वो पूरा का पूरा केस दोबारा इंक्वायरी ऑफिसर को भेज सकते हैं वापस, और जो है उसमें और इंक्वायरी के का ऑर्डर कर सकते हैं। And claims inquiry officer shall make such additional inquiries as may be necessary and resubmit the report to the claimsettlementcommissioner within 15 days for final order. और क्ले जो केस है वो रिसीव वापस होने के बाद जो इंक्वायरी ऑफिसर है वो 15 दिन के अंदर अंदर अपनी रिपोर्ट दोबारा डेप्यूटी कमिश्नर को देंगे, ताकि फाइनल ऑर्डर के लिए यानी कि क्लेम के सैंक्शन के लिए वो सबमिट किया जा सके, और जो मृतक परिवार है, मृतक का परिवार है या इंजर्ड का परिवार है, उसको ये मुआवजा मिल सके। दोस्तों, इसमें अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन से फॉर्म भरने हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, और जो है इसमें कित-, कब मुआवजा मिलता है, कैसे मिलता है, ये सारा मैं जो है आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, यानी कि पार्ट टू में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर इस संबंध में आपकी कोई भी क्वेरी हो मुझे पूछ सकता है। मेरे पास गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ये पूरा गजट नोटिफिकेशन है जिसके बेस पे मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ एक नई वीडियो।